वैदिक ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सप्ताह के सभी वार किसी न किसी देवी देवता और ग्रहों से संबंधित होते हैं। यदि हम बात करें बुधवार की, तो बुधवार बुध ग्रह से संबंध रखता है। इस दिन किए गए कुछ विशेष उपाय कुंडली में बुध ग्रह को बलवान तो करते ही हैं, साथ ही बुध ग्रह से संबंधित दोष भी समाप्त करते हैं। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार जातक की कुंडली में बुध ग्रह कमजोर होने से उसे जीवन में बुद्धि, विवेक, व्यापार, वाणी आदि कई तरह की समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। बुध ग्रह को बलवान बनाने और इसके नकारात्मक प्रभावों से बचने हेतु बुधवार के दिन कुछ चीजों को भूलकर भी नहीं खरीदना चाहिए। तो आइए आपको बताते हैं कि इस दिन किन किन चीजों को खरीदना चाहिए और किन चीजों को नहीं। क्या ना खरीदे। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस दिन बालों से जुड़ी जैसे कंघा, तेल, साबुन, टूथब्रश, क्रीम और हेयर ड्रायर आदि नहीं खरीदना चाहिए। ऐसी मान्यता है कि इस दिन व्यक्ति को नए जूते, चप्पल और कपड़े की खरीदारी करने से बचना चाहिए। ऐसा करने से व्यक्ति को आर्थिक संकटों का सामना करना पड़ सकता है। माना जाता है आर्थिक परेशानियों से निजात पाने के लिए बुधवार के दिन दूध से बनी चीजों को ना ही घर पर बनाएं और ना ही बाजार से इसे खरीद कर लाना चाहिए। इस दिन किसी को भी उधार में पैसे नहीं देने चाहिए। अगर आप बुधवार के दिन किसी को कर्ज देते हैं तो इससे आपकी आर्थिक स्थिति कमजोर हो सकती है। कुंडली में बुध ग्रह को मजबूत बनाने के लिए आपको भूलकर भी बुधवार के दिन पान का सेवन नहीं करना चाहिए। ऐसा करने से व्यापार में हानि और आर्थिक संकटों का सामना करना पड़ सकता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार इस दिन रसोई घर से संबंधित कुछ चीजों को खरीदने से बचना चाहिए। बुधवार के दिन हरी मिर्च, हरा धनिया, पालक, पपीता और हरी दाल को नहीं खरीदना चाहिए। वैदिक ज्योतिष शास्त्र के अनुसार हरा रंग बुध ग्रह से संबंधित होता है। इस कारण से हरे रंग की चीजों को बाजार से खरीदने से बचना चाहिए। ऐसा करने से कुंडली में बुध ग्रह की स्थिति कमजोर हो सकती है। आइए अब आपको बताते हैं इस दिन क्या खरीदना चाहिए। माना जाता है इस दिन सोना, चांदी, जेवरात आदि खरीदना जीवन में तरक्की का कारण बन सकता है। इस दिन पढ़ने लिखने की सामग्री जैसे किताब, कॉपियां खरीदनी शुभ मानी जाती है। उम्मीद है आपने बुधवार से जुड़ी इस विशेष जानकारी को अच्छे से समझ लिया है, तो बातों का ध्यान आप अवश्य रखिएगा।